Hello and welcome to Kalam PCS. Kalam PCS में आप सब लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। तो जैसा कि आप सब लोग जानते हो कि एग्जाम 15 मई को कंडक्ट होने वाला है। जी हाँ, मैं UPPCS के एग्जाम की बात कर रहा हूँ। आपका एग्जाम बिल्कुल टलने वाला नहीं है। जो भी लोग इस आशंका में बैठे हुए हैं कि एग्जाम, क्योंकि एक बहुत बड़ी अफवाह चलती है मार्केट में, UPPCS का जब भी एग्जाम होता है, हर साल का ये ड्रामा होता है कि कुछ एक एग्जाम टालने वाला एक गैंग पूरा एक्टिव हो जाता है। कुछ भी एक कोई रीज़न लेके एग्जाम टालने के लिए एक सोशल मीडिया पे एक मुहिम चलाई जाती है और बहुत सारे इनोसेंट स्टूडेंट उसका शिकार हो जाते हैं। और कई बार उसके रीजंस भी होते हैं, कई बार it comes out of the blue, it comes out of nowhere. But इस बार एक बहुत ही जेन्युइन रीजन था कि एग्जाम पोस्टपोन होने के चांसेस थे। दो, दो कारण थे उसके। पहला कि एग्जाम फॉर्म भरने की लास्ट डेट आपकी जो दस तारीख थी, उसके बाद आयोग के पास में सिर्फ एक महीने का टाइम था। छः लाख के अराउंड फॉर्म भरे गए थे, मॉडिफिकेशन के लिए भी टाइम नहीं दिया गया। तो छः लाख लोगों को फॉर्म भरने के साथ साथ में उनका एडमिट कार्ड इश्यू करना, उनको होम स्टेट देना, ये अपने आप में बहुत बड़ा चैलेंज था। और उसके अलावा दूसरा सबसे बड़ा आयोग के पास चैलेंज ये था कि तेरह मई को ही म्यूनिसिपैलिटी के इलेक्शन होने, इलेक्शन का रिजल्ट आने वाला, काउंटिंग होगी। क्योंकि म्यूनिसिपैलिटी के इलेक्शन जो बैलेट पेपर पे होते हैं, ईवीएम की काउंटिंग नहीं होती है, तो काउंटिंग कई बार क्या होता है कि अगले दिन तक चलती है, रात भर चलती है, और जितने भी एडमिनिस्ट्रेटिव ब्यूरोक्रेसी और सिस्टम होता है वो उसकी काउंटिंग में लगा होता है। तो ये एक सिस्टमेटिक चैलेंज था कि किस तरीके से अपना जो मैन पावर है, ह्यूमन रिसोर्स अवेलेबल है, उसको उस दिन भी लगाएं और नेक्स्ट डे, क्योंकि आयोग का इतना ये सबसे प्रीमियर एग्जामिनेशन है, उसको फेयरली कंडक्ट करवाना, ये आयोग के लिए बहुत बड़ा चैलेंज था। But as we all know कि अभी UPPCS क्लियरली, जैसा कि हम सबको पता है, जिस तरीके से अभी कई सारे नोटिफिकेशन अंदर से निकल के बाहर आए हैं, और जैसे कि कई सारे डिस्ट्रिक्ट को आयोग की तरफ से एक लेटर भेजा गया है कि आप सब लोग तैयार रहिए, एग्जामिनेशन जो चौदह जून को होने वाला है, अपने मतलब सेंटर को, सिक्योरिटी को मेंटेन रखिए। जिन जिन डिस्ट्रिक्ट के डीएम वगैरह ने मीटिंग बुलाई है, तो इस सबसे एक चीज़ निकल के क्लियर हो गई है, और जो अंदर से खबर आई है, आयोग के चेयरमैन का एग्जामिनेशन टालने का कोई इरादा नहीं है। आयोग ने पूरी तैयारी कर ली है, एग्जाम आपका टाइम पे होने वाला है। जिन भी स्टूडेंट ने इसके चक्कर में आ, अपना थोड़ा सा भी समय बर्बाद किया है, वो एक तरीके से समझ लीजिए बेवकूफ़ बन गए हैं। आगे से ऐसा बिल्कुल मत करना, ठीक है। अब मुद्दे पे आते हैं। पंद्रह दिन का समय बचा हुआ है दोस्तों। पंद्रह दिन कहने को कुछ भी नहीं है, बहुत कम टाइम होता है, लेकिन अभी भी ये पंद्रह दिन मेक it और ब्रेक it वाली सिचुएशन है आपके लिए। बहुत सारे स्टूडेंट इन्हीं पंद्रह दिन में एग्जाम निकालेंगे आज से, और बहुत सारे स्टूडेंट इन्हीं पंद्रह दिन में एग्जाम नहीं निकालने की तरफ आगे बढ़ जाएंगे। कुछ का ये होगा कि भाई यूपीएससी कर रहे हैं तो उसको छोड़ देते हैं, कुछ का ये होगा एंग्जाइटी का लेवल बढ़ रहा है, कुछ का ये होगा कि तैयारी उतनी अच्छी नहीं चल रही है। तो मतलब इस तरीके से जो भी एक्स वाई जेड डिस्ट्रैक्शंस होंगे उनका शिकार बन जाएंगे। मैं आपसे सीधी एक बात कहना चाहता हूँ, ये पंद्रह दिन आपको पच्चीस से अट्ठाईस दिन में कन्वर्ट करने हैं। And yes, I am telling you, you can do it. How you can do it? आप सपोज छः घंटे पढ़ रहे हो, उसको आठ घंटे करो, उसको दस घंटे करो। मैं ये नहीं कह रहा पंद्रह दिन के तीस दिन करो, छः घंटे पढ़ रहे हो तो बारह घंटे पढ़ो, बट एटलीस्ट आप इतना कर सकते हो कि अगर आप सात घंटे पढ़ रहे हो दिन में, आठ घंटे पढ़ रहे हो दिन में, तो आप उसको दस घंटे ले जाओ, ग्यारह घंटे ले जाओ।
सुबह से लेकर रात तक की अपनी एक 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 एक्टिविटी शीट बनाओ, उसमें देखो कि कहाँ पे टाइम निकाल सकते हो आप जो है और कहाँ पे आपका टाइम खराब हो रहा है, उस उस चीज़ को मेजर करो और अपने नेगेट करो सारी चीज़ों को लेके। पंद्रह दिन को अट्ठाईस दिन पच्चीस दिन कैसे बनाना है उसमें मैं बहुत ही ब्रीफली आपसे एक बार बात करना चाहूँगा और ये बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैं इस चीज़ को इतना प्रायोरिटी के साथ कह रहा हूँ। आप सबसे पहली बात, जो भी स्टूडेंट लाइब्रेरी में पढ़ रहा है अपना फ़ोन प्लीज़ घर पे छोड़ के जाओ, अपना फ़ोन, आईपैड, लैपटॉप सब घर पे छोड़ के जाओ अनटिल एंड अनलेस आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। और मैं आपको बता रहा हूँ, कई बार हमारा जो ब्रेन है ना हमको बेवकूफ़ बनाता है कि हमको ज़रूरत है, हमको ऑनलाइन पेमेंट करना पड़ेगा, हमको या फिर मतलब वीडियो का डिस्कशन देखना पड़ेगा। आपको जितना फ़ायदा हुआ ना लाने से, उससे चार गुना ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट करवा देगा। Internet, YouTube, shorts videos, IPL चल रहा है, ठीक है। तो आ, इसका सबसे बड़ा सॉल्यूशन यही है कि आप लाइब्रेरी अगर जा रहे हो तो अपने फ़ोन, आईपैड और इन सब चीज़ों को अपने रूम पे छोड़ के जाओ। एक छोटा सा फ़ोन लो, ठीक है, या फिर बिना फ़ोन के चले जाओ कि दोस्त के फ़ोन होगा उससे यूज़ कर लो, घर वालों को नंबर दे दो, कोई इमरजेंसी होती है। और कोई भी इमरजेंसी सिचुएशन नहीं होती यार, मतलब अब पिछले एक साल में देख लो कहीं क्या ऐसा हुआ है कि आपका फ़ोन आपके पास ना हो और कोई ऐसा मिस हो गया, कुछ नहीं होता। ये सब दिमाग के बेवकूफ़ बनाने की फंडे हैं और हम खुद नहीं चाहते अपने फ़ोन को। We are getting addicted to our phone. See, we are we people are addiction, we people are having the addiction of the cell phone and this is killing our efficiency, this killing our precious time. Okay, so next day मैं आपको बता रहा हूँ, फोन रूम पे छोड़ के जाओ, एक दिन करके देखो, आपको पता चल जाएगा मैं क्या कर रहा हूँ। एक दिन बिना फोन के पढ़ाई करके देखो, you will yourself realize, I am guaranteeing you, you will you will realize this thing कि फोन घर पे छोड़ना कितना फायदेमंद होता है। दूसरी बात मैं आपको बोलना चाहूँगा कि टाइम पे जगने की आदत डालो आप जो है, ठीक है। आप टाइम पे नहीं जगोगे तो उससे दिक्कत हो जाएगी बहुत ज़्यादा जो है, ठीक है। टाइम पे अगर आप नहीं जग रहे हो तो आपको दिक्कत क्या क्या होने वाली मैं आपको समझा रहा हूँ। एग्जाम का साढ़े नौ बजे एग्जाम स्टार्ट है, बहुत लड़कों को रात को लेट तक सोने की आदत होती है, ठीक है, रात को लेट सोने की आदत होती है और सुबह लेट उठते हैं वो। कोई मान लो दो बजे सो रहा है, तीन बजे सो रहा है, शाम रात को दिन सुबह आठ बजे उठ रहा है, दस बजे उठ रहा है, तो ऐसा करने से कोई फायदा अभी नहीं होने वाला है। अगले पंद्रह दिन के लिए सब छोड़ दो, आइडियल टाइम टेबल पाँच छः सात बजे तक उठने की कोशिश करो, ठीक है, क्योंकि एग्जाम वाले दिन आपको उठना ही पड़ेगा। और अगर आप लेट तक सोते हो एग्जाम वाले रात को हो सकता है आपको नींद नहीं आए, फिर आपको लेट उठने वाले हो लेकिन आपको जल्दी उठना पड़ेगा, आपका दिमाग फ्रीज हो जाएगा, दिमाग सही से काम नहीं करेगा, क्योंकि दिमाग सही से काम नहीं करेगा, एग्जाम का स्ट्रेस रहेगा। Ultimately you will end up doing three or four question in just because of silly mistakes, because your brain is not uh, at its efficient level, at its maximum level. Okay, तो आपकी नींद पूरी नहीं हुई है क्योंकि आपकी आदत नहीं है उस टाइम पे सोने की आदत है, उस टाइम पे आप एग्जाम सॉल्व कर रहे हो, उस चक्कर में दो से तीन चार क्वेश्चन आप सिली मिस्टेक की तरह गलत कर सकते हो। तो इसमें humble request that please get your time schedule as per the demand of the question. आपकी बायोलॉजिकल रिदम अभी अगर अकॉर्डिंगली नहीं है उसको लेके आओ, पंद्रह दिन का टाइम है, आप कर सकते हो। कैसे करोगे? सुबह शाम को जल्दी सोना आपके लिए बहुत जरूरी है। शाम को जल्दी कैसे सोओगे? छः बजे के बाद strict no to coffee and caffeine and and tea and all these conversation, long conversation and discussion with the friends. Now Limited yourself to yourself only. अभी दोस्तों से कट डाउन कर दो, छः बजे के बाद कोई चाय कॉफ़ी नहीं, दोस्तों के साथ डिस्कशन नहीं, और हो सकता है तो रनिंग वनिंग कर लो कुछ दिन, एक दो दिन, आपको शाम को जल्दी नींद आ जाएगी। और थोड़ा सा विल पावर पे वर्क करो डेलिबरेटली कि मुझे सुबह उठना है, स्नूजिंग नहीं करनी अलार्म की। तो अभी बात करते हैं, चलो कि ये हमने मैंने बात करी किस तरीके से कर सकते हैं, एफिशिएंसी बढ़ा सकते हैं। अब मैंने जैसे आपको बताया कि एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि Kalam PCS ने अपने यहाँ पे, मैं आपको एक चीज़ ये दिखा देता हूँ, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, एक इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहूँगा कि अभी क्योंकि एग्जाम के पंद्रह दिन बाकी हैं और Kalam PCS ने अभी UPPCS के लिए टेस्ट सीरीज स्टार्ट करी है, तीन फुल लेंथ टेस्ट की कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट सीरीज है and these full length test are free of cost. You can attempt them in offline mode as well as in the online mode. आप ऑफलाइन मोड पे ओल्ड राजेंद्र नगर में अपना सेंटर है, यहाँ पे आप आइए और अपना टेस्ट दीजिए and actually we will provide you the actual feeling before the real examination कि आपको किस तरीके से फील एक आएगा, क्योंकि घर में एग्जाम देना और बाहर एग्जाम देना दोनों में अंतर होता है। अल्टीमेटली आपको वहाँ बाहर एग्जाम जाके देना है, स्टूडेंट के बीच में बैठ के देना है। तो आप किसी भी टाइम पे आके यहाँ पे कलाम आईएएस का जो सेंटर है ओल्ड राजेंद्र नगर में, आप यहाँ पे आके अपना UPPCS का फ्री ऑफ कॉस्ट तीन टेस्ट की हमने टेस्ट सीरीज स्टार्ट करी है। ये जो तीन टेस्ट की टेस्ट सीरीज है, this is very comprehensive and strictly based on the on the actual examination pattern of the UPPCS. ऐसा नहीं कहीं से भी कुछ भी उठा के डाल दिया। Proper research and articulation और एनालिसिस के बाद में these one fifty questions per test are being prepared with the very comprehensive analysis and explanation, ठीक है, along with the current affair questions. तो आप इनको अटेम्प्ट करो। जिसको ऑनलाइन अटेम्प्ट करना है वो दो घंटे घर पे बैठ के अटेम्प्ट कर सकता है, टेलीग्राम पे अपने ग्रुप पे जो है और अपनी वेबसाइट पे जाके डाउनलोड कर सकते हो। इसको ऑफलाइन अटेम्प्ट करना है वो अपने सेंटर पे आके ऑफलाइन अपना एग्जामिनेशन दे सकते हो। और अभी यहाँ ने आने वाले टाइम पे ओएमआर के साथ भी भरना, कम से कम पाँच टेस्ट दे लो, ओएमआर के साथ भरने की प्रैक्टिस कर लो। मैं बता रहा हूँ आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन की ओएमआर सीट भरना, वहाँ पे डेढ़ सौ क्वेश्चन करना, उनकी ओएमआर सीट में फिल करना, और चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं गलती के, ठीक है, टाइम बहुत कम होता है। तो क्योंकि एग्जामिनेशन UPPCS में भी काफ़ी एनालिटिकल होता जा रहा है, तो उस एक सौ बीस मिनट में डेढ़ सौ कुछ एनालिटिकल क्वेश्चन सॉल्व करना अपने आप में थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो आप ओएमआर को और जल्दी भरने की कोशिश करो, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन थी छोटी सी कि तीन टेस्ट आप जो यहाँ पे आके दे सकते हो अपने सेंटर पे आके। दूसरी बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि अभी हम बात कर रहे थे कि किस तरीके से अपने जो एग्जामिनेशन के पंद्रह दिन को हमको आगे प्रोसीड करना चाहिए। तो अगर हम यहाँ पे बात करते हैं कि वैकेंसीज कितनी है, जैसा कि आप सब लोगों को पता है 177 वैकेंसीज के साथ में नोटिफिकेशन आया था। अब 177 वैकेंसीज के साथ में नोटिफिकेशन आया था, लेकिन अभी as of now till today around 250 के अराउंड वैकेंसीज हो चुकी हैं, ठीक है, 250 के अराउंड वैकेंसी हो चुकी है। और मुझे लगता है कि एग्जामिनेशन होते होते प्रीलिम्स का रिजल्ट आते आते जो रिजल्ट आएगा आपका 300 सवा तीन सौ सीट पर रिजल्ट आएगा मैक्सिमम, इसके बियॉन्ड नहीं जाएगा। जो भी बोल रहा है कि 400 वैकेंसी हो जाएंगी, 500 वैकेंसी हो जाएंगी, ऐसा नहीं होने वाला है। सवा तीन सौ वैकेंसी भी हो जाना यार तो बहुत बड़ी बात है अपने लिए। बट एक खुशी की बात यह है कि इसमें भी एसडीएम और डीएसपी की अराउंड 80 वैकेंसीज हैं, ये खुशी की बात है, लेकिन सोचने वाली बात यह दोस्तों कि मुझे ऐसा लगता है कि ये हो सकता है ये लास्ट मौका हो एसडीएम डीएसपी बनने का उत्तर प्रदेश सरकार में, क्योंकि 2018 से लेकर और 2023 छः साल से लगातार काफ़ी अच्छी मात्रा में एसडीएम और डीएसपी की वैकेंसीज आ रही हैं, ठीक है। तो उसमें क्या होता है कि अब क्योंकि एक सरकार की ना एक लिमिट होती है, 2018 से पहले कम से कम छः साल तक बहुत ही कम मात्रा में एसडीएम डीएसपी की वैकेंसीज आती थी, लेकिन क्योंकि 2018 के बाद में छः साल हो चुके हैं और लगातार एसडीएम डीएसपी की वैकेंसीज आ रही हैं, तो हो सकता है कि जो एग्जिस्टिंग जो वैकेंसीज थी खाली वो भर चुकी हों और आने वाले समय में काफ़ी कम मात्रा में बिल्कुल ही शून्य एसडीएम डीएसपी की वैकेंसी हो जाए। तो इस चीज़ को जो भी बच्चों को लगता है कि उनको अपनी लाइफ में, या जो यूपीएससी वाले लड़के जिनको लग रहा था कि किसी भी कारणवश उन यूपीएससी नहीं हो पा रहा है या स्टेट में एसडीएम डीएसपी उनको चाहिए, तो ये उनके लिए एक बहुत ही लास्ट अल्टीमेटम हो सकता है। तो उसके लिए उनको अपने पंद्रह दिन में एफर्ट को बहुत ज़्यादा बढ़ाने की जरूरत है। इसके साथ साथ इस बार अस्सी के अराउंड एसडीएम डीएसपी के साथ साथ में एनटी और बीडीओ के पोस्ट भी इस बार बढ़ चुके हैं, ठीक है। तो वही अराउंड सवा तीन सौ के अराउंड वैकेंसीज हो चुकी हैं। तो ये हुई वैकेंसीज की बात। में अब बात करते हैं हम फिफ्टीन डेज प्लान को किस तरीके से हम पंद्रह दिन के प्लान को हम किस तरीके से चार्ट आउट कर सकते हैं, ठीक है। अब इस चीज़ को हमको देखने के लिए क्या करना पड़ेगा, ये पंद्रह दिन का प्लान हमारा कितना होगा, इस चीज़ को हमको देखना पड़ेगा कैसे चलेगा अपना प्लान जो है। पंद्रह दिन का प्लान अपना क्या होगा, इस चीज़ को देखने के लिए हमको अपने को अपने अपनी प्रिपरेशन क्या चल रही है उस चीज़ को आपको देखना पड़ेगा। मैं आपको जैसा कि पहले बता चुका हूँ, पंद्रह दिन आपको पच्चीस से अट्ठाईस दिन में कन्वर्ट करने हैं, पहली बात तो। दूसरी बात आपकी है कि आपको हाई यील्डेड एरियाज को ही हिट करना पड़ेगा। अभी हाई यील्डेड एरियाज कौन से हैं, चार अपने हाई यील्डेड एरियाज हैं, current affair, science, history and geography. ये चार एरिया से करंट अफेयर से आपके हर साल तीस से पैंतीस क्वेश्चन आते हैं, history, modern, medieval and ancient, इसको मिला के अराउंड तीस से पैंतीस क्वेश्चन आते हैं। ज्योग्राफी से आपके अगेन पच्चीस क्वेश्चन आते हैं, अगेन साइंस से आपके जो तीस क्वेश्चन आते हैं। और ये जो क्वेश्चन है ना यार, ये जो है काफ़ी ज़्यादा फैक्चुअल क्वेश्चन होते हैं, इसको आप जो है ऐसे ही पढ़ के नहीं कर सकते हो, तो इसमें आपको अलग से एक्स्ट्रा मेहनत करनी पड़ेगी। जिन लोगों ने अब तक जहाँ से पढ़ा है वो वहीं से पढ़ो, अपने नोट्स को बार बार रिवाइज करो और कहीं भी कोई नया सोर्स उठाने की कोशिश मत करो, ठीक है। इन चारों टॉपिक को मिला के आपके अराउंड एक सौ दस से एक सौ पंद्रह जो क्वेश्चंस हैं वो कवर अप हो जाएंगे। इसके बाद में जो नंबर आएगा प्रायोरिटी में आपका, वो आएगा पॉलिटी सेक्शन का, वहां से हमेशा सोलह सत्रह सवाल आते हैं। उसके बाद में एनवायरनमेंट एंड इकोनॉमिक्स, ओके, तो ये चीज़ आप कर लो। और जिनको सिर्फ एनवायरनमेंट एंड इकोनॉमिक्स ज़्यादा अच्छे से नहीं करने का टाइम है, आप लूसेंट से ये पोर्शन करके चले जाना, वहाँ से आपके काफ़ी क्वेश्चन फंसने के चांसेस रहेंगे। अब बात करते हैं कि किस तरीके से हम अपने को जो करेंगे, और इसके अलावा मैं बात करूंगा आपसे कि जो स्टूडेंट यूपीएससी और UPPCS दोनों की तैयारी साथ साथ कर रहे हैं उनके लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज होने वाला है, क्योंकि अभी तक क्या होता था कि यूपीएससी के आठ दिन बाद नेक्स्ट संडे को UPPCS का एग्जाम होता था, लेकिन अभी क्या हो गया है कि पंद्रह दिन पहले UPPCS का एग्जाम हो रहा है। तो बहुत सारे स्टूडेंटों को ये एक कॉम्प्लेक्सिटी है कि how to strike a balance in the preparation of UPSC and UPPCS. तो उन लोगों के लिए मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा, because you are preparing for the UPSC, I am expecting कि your fundamentals and basics is very clear.
Only the extra thing which you need to prepare, those who are having the time, those who are comfortable in the UPSC prelims, I will ask, uh, suggest them कि uh, please do not uh, take the risk of leaving the current affair specifically for the design for the UPPCS. And what are these? तो सबसे पहले मैं उन लोगों के लिए करंट अफेयर की बात करूंगा अगले पंद्रह दिन के लिए जो यूपीएससी और UPPCS को साथ लेके चल रहे हैं। उनके लिए मैं ये कहना चाहूंगा कि एक घटना चक्र की आई दृष्टि की बुक आती है, वो इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में अवेलेबल है। आप जो है उसको ढंग से पढ़ जाइए और उसको अभी से पढ़ना शुरू कर दो। लास्ट के आठ दिन के लिए, छः दिन के लिए मत छोड़ना, बिकॉज अपने ब्रेन की कंज्यूम करने की एक लिमिटेड एक कैपेसिटी होती है और आप एक साथ उसमें सारी चीज़ उड़ोलोगे तो आप वो रटने वाली चीज़ें हैं आप नहीं कर पाओगे और पूरे वो आठ दिन के लिए आप यूपीएससी की प्रिपरेशन से कट आउट हो जाओगे। तो आपका वहाँ पे भी स्ट्रेस बढ़ेगा यूपीएससी के लिए और UPPCS में भी आपके वो एफर्ट उतने एफिशिएंट नहीं हो पाएंगे। तो उसका एक बेटर सॉल्यूशन यही है कि आप जल्दी से जल्दी वो मैगजीन खरीदो, दिन में दो से तीन घंटे आप वो करंट अफेयर पढ़ने की आदत डालो। और वो जो मैगजीन है आपकी, I am telling you, don't think कि this will help you only in the UPPCS, that Ghatna Chakra Drishti magazine for the current affair, that is not going to help you only in your UPPCS, but also will supplement to your uh, 365 or whatever magazine you are uh, reading for the UPSC current affairs. ठीक है, तो उसको आप अच्छे से करो, बार बार रिवीजन करो, एक बार पढ़ने से कुछ भी नहीं होगा। अकेली उस बुक में से 25 से 30 करंट अफेयर क्वेश्चन आ जाते हैं, तो आप उसको अराउंड चार से पांच बार पढ़ के जाओ और हो सकता है तो करंट अफेयर को अपने दोस्तों के साथ में डिस्कस कर लो। This is the bare minimum we can expect from a person who is preparing seriously for the UPSC and also trying to its luck in the UPPCS. Okay, इसके एडिशन में आप ये कर सकते हो कि आप लूसेंट से हिस्ट्री पढ़ के जा सकते हो अगर आपके पास में टाइम है तो, एंशिएंट मॉडर्न मिडीवल की, और साइंस पढ़ सकते हो। तो जो यूपीएससी वाला बंदा है वो दो चीज एक्स्ट्रा करके जा सकता है, एक तो घटना चक्र दृष्टि करंट अफेयर की मैगजीन, और दूसरा आपका जो है अगर टाइम परमिट करे, सबसे पहली प्रायोरिटी घटना चक्र करंट अफेयर, अगर टाइम परमिट करता है तो हिस्ट्री की लूसेंट से पढ़ लेना और साइंस लूसेंट से पढ़ लेना, ये दो चीज। एंड अगर आपको और भी टाइम परमिट करता है जिसने पहले पढ़ रखी है, तो मैं आपको बोलूंगा कि UPPCS के पीवाईक्यूज पिछले पांच साल के अच्छे से करके चला जाना। तो जो यूपीएससी वाले बंदे हैं उनके लिए ये तीन चीजें बहुत ज्यादा जरूरी हैं। पहली करंट अफेयर घटना चक्र दृष्टि, दूसरी लूसेंट से हिस्ट्री एंड साइंस, एंड तीसरी यूपीएससी के पिछले पांच साल के पीवाईक्यूज। पीवाईक्यूज पे हम आगे फर्दर चर्चा करेंगे। अब बात करते हैं UPPCS वाले स्टूडेंट अगले पंद्रह दिन के लिए कैसे चैनलाइज करें। तो UPPCS वाले जो स्टूडेंट हैं, जो हार्डकोर UPPCS की तैयारी कर रहे हैं, आप कोई भी रिस्क मत लीजिए, आप यूपी स्पेशल को छोड़ के मत जाइए, क्योंकि हमने देखा आयोग ने पैटर्न चेंज किया है, तो आयोग की मंशा यही है, विचारधारा पैटर्न को चेंज करने की यही है कि जो अपने उत्तर प्रदेश के जो छात्र हैं, क्योंकि पिछले कई सालों से शिकायतें आ रही थी, दो सीजन है, दो रीजन है उसके। पहला पैटर्न चेंज किया, ऑप्शनल में पैरिटी लाने के लिए ऑप्शनल हटा दिया, बट उसको रिप्लेस किया यूपी स्पेशल से। इसका मतलब आयोग हमसे उम्मीद कर रहा है कि हम जो है यूपी के बारे में जानकारी इकट्ठा करें। तो वो जो अगर आयोग की ये विचारधारा है तो ये सिर्फ मेंस में ही नहीं होगी, ये विचारधारा प्रीलिम्स से ही अप्लाई हो जाएगी और हम इस बार प्रीलिम्स में अच्छे खासे यूपी स्पेशल के क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। तो अब अपना जो मुद्दा आता है वो ये आता है कि यूपी स्पेशल के कितने क्वेश्चन आएंगे और यूपी स्पेशल को पढ़ने का सोर्स क्या क्या है।
इस चीज़ को अगर हम देखना चाहें तो यूपी स्पेशल को पढ़ने का सोर्स दोस्तों, एक परीक्षा वाणी की एक यूपी स्पेशल की बुक आती है, उसमें यूपी स्पेशल को चैप्टर वाइज अच्छे से दे रखा है। अगर आप यू पूरा नहीं पढ़ सकते हो, जिन्होंने पढ़ लिया है वेल एंड गुड, बट जो नहीं पढ़ सकते हैं वो एटलीस्ट उस किताब को ले लें और उस किताब के चैप्टर के हर चैप्टर के पीछे जो पीवाईक्यूज दे रखे हैं, जो जो यूपी के स्पेशल एग्जाम जो हुए ना उनमें जो पूछा है वो वो एग्जाम जो है वहां से जो भी क्वेश्चंस आए हैं <coughs> सॉरी वो वो क्वेश्चंस आप अच्छे से रट के चले जाइए। अभी आपके पास में पंद्रह दिन है, हर चैप्टर के पीछे पंद्रह से बीस क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। अब वो क्वेश्चन जो अच्छे से करके चले जाइए, आपका यूपी स्पेशल काफी ज्यादा कवर हो जाएगा। योगी UPPCS स्पेशल की बात, करंट अफेयर के लिए मैं आपको बोलना चाहूंगा, जो सिर्फ UPPCS की तैयारी कर रहे हैं वो एक किसी एक मैगजीन को फंडामेंटल बनाओ, लेकिन उसी एक मैगजीन पे स्टिक होने की रिस्क मत लो। मैं ये कहना चाहूंगा आप लोगों से, क्योंकि एक ही मैगजीन पे आप अगर रिस्क ले रहे हो तो वो थोड़ा सा जो सिर्फ UPPCS की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बोलना चाहूंगा कि एक सप्लीमेंट मैगजीन कोई भी कर लो, वो कोई भी मैगजीन हो सकती है मार्केट में। या आप जो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि घटनासार करके एक मैगजीन आती है, आप उसको सप्लीमेंट करो घटना जो चक्र आई दृष्टि है उससे, ठीक है। तो दोनों मैगजीन का कॉम्बिनेशन बना के, आप कॉम्बिनेशन बना के आप अपने करंट अफेयर को प्रिपेयर करके आपने तीस क्वेश्चन इंश्योर कर सकते हो। और मैं आपको बता रहा हूँ जो करंट अफेयर का जो सेक्शन है that is the ice breaking, that is make it और ब्रेक इट. अगर आप वहां पे लूज कर रहे हो तो you are spoiling your chance of getting into the mains, okay. तो ये आपका हो गया करंट अफेयर का। हिस्ट्री का मैंने आपको बता दिया, जहां से आपने प्रिपेयर किया रात तक वहीं से रिवीजन करो। बस हाई यील्डेड एरियाज को देखो कि किस तरीके से अगर मिडिवल एरियाज आ रहा है तो मिडिवल में विजयनगर, दिल्ली सल्तनत और मुगल एम्पायर से क्वेश्चन काफी ज्यादा पूछे गए हैं। इसके अलावा सदन जो डायनेस्टी है, जो बीजापुर और बीदर, बरार और गोलकुंडा वाली जो डायनेस्टी है वहां से क्वेश्चन पूछे गए, तो वहां को प्रिपेयर करो, ठीक है। इसके अलावा मुगल से क्वेश्चन, अकबर से क्वेश्चन काफी पूछा गया तो अकबर को अच्छे से प्रिपेयर करो, ठीक है। एंशिएंट से क्वेश्चन पूछे गए तो वहां से बुद्धिज्म, जैनिज्म, जो भी आपको थीम लग रही है बहुत इंपॉर्टेंट है यार, उसको अच्छे से प्रिपेयर करके जाओ। उसको घटना चक्र से प्रिपेयर कर लो या कहीं से भी प्रिपेयर करो, एनसीईआरटी से प्रिपेयर करो। साइंस के लिए आप जो है अच्छे से प्रिपेयर करके चले जाओ चारों चीज़ों को। ज्योग्राफी के लिए भी सेम सेंस में आप सबको अच्छे से प्रिपेयर करके जाओ चार चीज़ों को। अब बात करते हैं अपना जो है कि पीवाईक्यूज को कैसे करें। तो वैकेंसीज पे चर्चा कर ली हमने, 15 डेज प्लान क्या होना चाहिए हमने वो देख लिया कि किस तरीके से 15 दिन को 25 से 28 दिन बनाना है, बायोलॉजिकल क्लॉक को अपनी जो है रिदम में लेके आना है एग्जामिनेशन के अकॉर्डिंग, और उसके अलावा हमको जो है फ़ोन को दूर रखना है अपने से पढ़ाई करते टाइम पे। चार चीज़ों पे डिस्कस करना है, मोर मोर जो है बहुत ज़्यादा फोकस करना है, यूपी स्पेशल पे भी इस साल फोकस करना है। अब बात करते हैं हम पीवाईक्यूज को कैसे लेके चलना है। एक अभी पीवाईक्यूज पे मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ that will be the very smart strategy for you, okay. हम क्या करते हैं, पीवाईक्यू की कोई भी एक सिल्पी पब्लिकेशन की बुक उठा ली या फिर केबीसी की कोई बुक उठा ली हमने, ठीक है। अब घटना चक्र की कोई बुक उठा ली। अब हमने क्या किया कि उसने क्या सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चन पेपर दे रखे, क्वेश्चन दे रखे हैं, हमने एक टेस्ट के साइंस के दस क्वेश्चन कर लिए, बीस क्वेश्चन कर लिए, और उसके बाद में फिर पीवाईक्यू रख दिए, फिर जब भी मन किया पीवाईक्यू के पचास क्वेश्चन कर लिए। इससे पीवाईक्यू तो हमारे सॉल्व हो जाते हैं, बट वो स्किल्स जो चाहिए हमको एक टेस्ट पेपर को दो घंटे में सॉल्व करने के लिए, वो आपकी नहीं आ पाती कभी भी।
तो कई बार क्या होता है, तो मैं आपको एक बहुत ही स्पेसिफिक प्रिसीज प्रिसाइज एक सजेशन देना चाहूँगा कि 2018 से लेकर और 2022 तक के जो पाँच साल के जो पेपर है ना, ओरिजिनल पेपर नेट पे आपको मिल जाएंगे। ओरिजिनल पेपर आप प्रिंट आउट निकलवाओ और प्रिंट आउट निकलवाने के बाद में दो घंटे बैठ के आप अपने जो है टेस्ट पेपर लगाओ। आपने अभी तक हो सकता है कि वो क्वेश्चन पहले भी लगा लिए हों, कोई मैटर नहीं करता है, ठीक है। और आप जो है मैं आपको बता रहा हूँ कि दो घंटे बैठ के जब आप पेपर लगाओगे तो आपको समझ में आएगा। और उसके बाद में मैं आपको बोलूँगा कि उनकी ना ओ एम आर सीट भी भरो, गूगल से डाउनलोड कर लो, ओ एम आर सीट जो प्रिंट आउट निकलवा लो, ओ एम आर सीट भी टेस्ट पेपर के बाद भरो, क्योंकि डेढ़ सौ क्वेश्चन करने के बाद में ओ एम आर को भरना अपने आप में बहुत बड़ा चैलेंजिंग टास्क हो जाता है, ठीक है। तो मैं आपसे यही बोलूंगा कि आप जो है वो पांच पेपर दो घंटे बैठ के लगाओ और आप आइडेंटिफाई करो कितने पेपर आप कर पा रहे हो, कितने नहीं कर पा रहे हो। इसके साथ साथ आप जो है आइडेंटिफाई करो कि UPPCS की ना यार उन पीबी पीवाईक्यू लगाने के फंडा मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे यूपीएससी वाले लड़के जो है, जो भी आप यूपीएससी तैयारी कर रहे होंगे या जो भी आपको पता होगा कि एलिमिनेशन का गेम चलता है या फिर ट्रिक्स चलती हैं, हैक्स चलते हैं। Similarly tricks and hacks are available in the UPPCS. Yes, I am repeating again, the way these elimination techniques and hacks and fundas are working in the UPSC, they are equally also, if not equally, but actually in a good way they are working in the UPPCS as well. However, they are of the different nature. मैं इसके लिए एक अलग से वीडियो बनाऊंगा कि किस तरीके से UPPCS में हम जो है ट्रिक्स और एलिमिनेशन लगा के एक डिफरेंट टाइप की जो एक टेक्निक है वो वर्क करती है और अपने स्कोर को हम मैक्सिमाइज कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं वो आपको वही आपको कोशिश करूंगा कि आप ना आता है भले ही आपको, लेकिन आप अंदर घुसो क्वेश्चन में, ऑप्शंस कैसे फ्रेम हो रहे हैं, सही आंसर आया तो क्या क्लू था, बिना नॉलेज के बेस पे आप किस तरीके से उसको निकाल सकते थे, कितने तुक्के मारे आपके, कितने सही हो रहे हैं, कैसे क्वेश्चन में तुक्के मार रहे हैं। इसके लिए आपको एक काम करना, मार्केट में से कोई भी पांच किसी भी कोचिंग सेंटर के पांच फुल लेंथ टेस्ट पेपर उठा लो और उनको बैठ के दो दो घंटे लगाओ यार। तो पांच जो है UPPCS के पीवाईक्यू क्वेश्चन जो है वो लगा लो आप जो है, क्योंकि आप वो पहले कर चुके हो तो उसको लगाने में आपको टाइम नहीं लगेगा, आपके रिवीजन हो जाएगा। प्लस कोई भी कोचिंग के पांच जो है क्वेश्चन पेपर आप उठा लो वहां से मार्केट से और दो घंटे बैठ के उनको लगाओ। और आप ये जो है एग्जाम हॉल में जाके मत डिसाइड करो कितने क्वेश्चन करने हैं कितने नहीं करने हैं, आप यहीं उन पांच क्वेश्चन को ओएमआर के साथ लगाओ और उनमें डिसाइड करो कि कितने क्वेश्चन करने पे आपका स्कोर जो है मैक्सिमम हो रहा है, कितने क्वेश्चन करने पे आपका स्कोर मिनिमम हो रहा है, किस लेवल के किस नेचर के क्वेश्चन में तुक्के काम कर रहे हैं, किस नेचर के क्वेश्चन में तुक्के जो आपके काम नहीं कर रहे हैं, आपको कितने मैक्सिमम क्वेश्चन अटेम्प्ट करने चाहिए, ठीक है, कहाँ से क्वेश्चन, कौन सा एरिया आपका अभी वीक है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें ना आप जो पांच टेस्ट पेपर किसी भी कोचिंग सेंटर के उठाओगे वो प्रॉपर दो घंटे में बिना किसी डिस्टर्बेंस के लगा के उनको डिसाइड करो, क्योंकि ये आप क्लैरिटी आएगी आपके दिमाग में तभी आप वहां पे जाके एक्चुअल में रिस्क ले पाओगे और आप कितने क्वेश्चन करने हैं वो आप डिसाइड कर पाओगे। ये बहुत ज़्यादा जरूरी है। देखो पंद्रह क्वेश्चन एक बार में कर लिए, बीस क्वेश्चन एक बार में कर लिए, सिर्फ पढ़े जा रहे हो, सुबह उठे रात तक रिवीजन करे जा रहे हो, रिवीजन रिवीजन करे जा रहे हो, एक लेवल तक वो चीज़ें ठीक रहती हैं, बट अल्टीमेटली वहाँ पे जाके आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, डेढ़ सौ क्वेश्चन दो घंटे में। इस चीज़ को आप जितना प्रैक्टिस करके अपने आप को रिफाइन कर लोगे ना, अपने दिमाग को उस जोन में ले जाओगे, वहाँ उतनी आपको एक फ़ायदा मिलेगा, रिलैक्स रहोगे चीज़ों को लेके, ठीक है। तो अपना एक गोल्डन लिमिट डिसाइड करो कि आपके लिए क्या चीज़ वर्क कर रही है, आपके लिए कितने क्वेश्चन कर रहे हैं, इन चीज़ों पर ध्यान दो। तो मेरा कहने का मतलब यही है, दो घंटे बैठ के एक्चुअल पेपर लगाना स्टार्ट करो इन चीज़ों को फाइंड आउट करने के लिए कि what is the balance strategy for you now. इसके अलावा और हम क्या कर सकते हैं, करंट अफेयर्स की मैंने बात कर ली आपको कि करंट अफेयर किस तरीके से करना है, दो सोर्सेज से करने हैं जो सी पी यू पी एस की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी दो सोर्स उठा लो। और करंट अफेयर के लिए हमारे जो आ, यहाँ पे Kalam IAS के जो तीन टेस्ट है ना, उनमें भी अच्छे खासे करंट अफेयर क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप वहाँ से कवर कर सकते हो, ठीक है। स्टैटिक पोर्शन की मैंने आपको बता दिया, स्टैटिक पोर्शन घटना चक्र जो भी जहाँ से आपने घटना चक्र से किया है या एनसीईआरटी से किया है, आप उसी पे स्टिक रहो, नया सोर्स कोई भी मत पढ़ो, बार बार उसको रिवाइज करो। टेस्ट पेपर्स की मैंने आपको बता दिया, तीन टेस्ट ये हैं, आप अपनी Kalam PCS टेलीग्राम ग्रुप है उस पर आपको तीन टेस्ट पेपर मिल जाएंगे, आपको ऑफलाइन आगे देना है आप ऑफलाइन दे लो। इसके अलावा आपको बाहर और भी किसी कोचिंग का टेस्ट पेपर उठा के अगर आपको माहौल चाहिए देने का तो आप यहाँ पे आके अपना टेस्ट पेपर दे सकते हो, ठीक है, ये कर सकते हो आप जो है। इसके अलावा और चीज़ मतलब मैं आपको ये बोलना चाहूँगा यार कि बचे हैं दिन पंद्रह, ठीक है, पंद्रह दिन में ढंग से पढ़ो, मेहनत करो, ठीक है। आपको अपने एग्जाम के प्रीलिम्स निकल जाएगा तो उसके बाद दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि उसके बाद में मेंस तो यार मतलब फिर कंपटीशन एक्चुअल ना प्रीलिम्स में होता है, क्योंकि छः लाख में से दो सौ बंदे जाएंगे। अब मेंस में तो वो जो उसके रेशियो में ही बंदे पास होते हैं ना, एग्जाम क्लियर करते हैं, तो वो फिर मेंस में उतना कॉम्पिटिशन नहीं रह जाता। वैकेंसी जब कम होती है तो दिक्कत होती है प्रीलिम्स निकालने में, उसके बाद तो फिर हर साल जैसा गेम हो जाता है। ये हमारे जो टेस्ट पेपर का सैंपल है, मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये एक्चुअल जो पीडीएफ है वो अपने टेलीग्राम ग्रुप पे पड़ी हुई है, ठीक है। तो ये डेढ़ सौ क्वेश्चन का सेट है अपना जो Kalam PCS का, आप सेंटर से आगे, that is completely free of cost. ये जो तीन टेस्ट की जो सीरीज है ना यार अपनी, that is completely free of cost, कोई चार्ज नहीं आपका, और आप जो है आराम से आगे दे सकते हो। तो ये सब चीज़ थी यार आज की वीडियो बनाने का मेरा मतलब यही था कि आप लोगों को बताया जाए कि अगले पंद्रह दिन आपको कैसे अप्रोच करने हैं, और किसी भी डिस्ट्रैक्शन से बच के रहो, फालतू डिस्कशन से बचो और अपनी एफिशिएंसी को मैक्सिमम करो, ठीक है। और पंद्रह दिन बहुत होते हैं यार, और यूपीएससी वाले भी ध्यान से सुन लो कि अभी से लेके चलो, अदरवाइज एक साथ दिक्कत हो जाएगी लास्ट हफ्ते में, ठीक है। तो वो दोनों चीज़ फिर सफ़र करेंगी आपकी जो है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही बोलना चाहूँगा। और एक चीज़ और, तीस अप्रैल को, तीस मई को अपना नेक्स्ट टेस्ट है, एक टेस्ट अपना तेईस को हो चुका है, तीस को अपना नेक्स्ट टेस्ट है, और सात मई को, सात, तीस अप्रैल को अपना है और सात मई को अपना तीसरा टेस्ट है। तो जो पहला टेस्ट हो चुका है उसको भी आप आगे दे सकते हो, जो तीस अप्रैल को संडे को जो टेस्ट होने जा रहा है उसको भी आप आगे दे सकते हो, और जो सात मई होगा उसको भी आप आगे देना आराम से, ठीक है। That is completely free of cost and ठीक है। तो एक मार्केट में एग्जिस्टिंग जो कोचिंग सेंटर जो जो क्वेश्चन पेपर बना रही है ना, उनसे बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है, and that is very close to your real examination. तो मैं तो आपसे यही बोलूँगा कि आओ और एक बार रियल एग्जामिनेशन सेंटर की तरह एग्जाम आके दो और फील करो वो चीज़, ताकि वहाँ पे जाओ तो आपको चीज़ें नई ना लगे। तो that's all for today. I hope कि you will prepare well and all the best. Thank you very much.